So hello and welcome back again to another new video. So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने फ़ोन के स्टोरेज को कैसे कम कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हो, अभी मैं आपको फाइल मैनेजर ओपन करके दिखा रहा हूँ। ये मेरा फ़ोन है एंड आप ये जो ट्रिक है कोई भी अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। बहुत लोग ये कमेंट कर रहे थे कि हम लोग का फ़ोन स्टोरेज फुल हो जाता है और फुल होने का वजह भी मैं बताने वाला हूँ। जैसे कि फ़ोन में बहुत सारा सेटिंग दिया हुआ है, वो सबको आप यूज़ करके थक चुके हो और यहाँ से क्लीन अप करके एक ऑप्शन आपको दिखेगा। यहाँ से भी आप क्लीन अप अगर कर करते होंगे तो यहाँ से भी क्लीन अप करके आप क्लीन करते होंगे तो फिर भी आपका जो स्टोरेज है वो कम नहीं होता होगा। थोड़ा से थोड़ा एक दो दिन के लिए कम हो जाता होगा, उसके बाद फिर वापस से जो कि है वो आ जाता होगा। तो आज मैं दो ट्रिक बताने वाला हूँ। उन दो ट्रिक को अगर आप फॉलो कर लेते हो तो मैं ये हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि आपका स्टोरेज का प्रॉब्लम जो कि है हंड्रेड परसेंट जो कि है सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो में बने रहें एंड चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए इस वीडियो को शुरू कर देते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपको मैं ये बताना चाहूँगा कि देख सकते हो मैं फाइल मैनेजर ओपन करके दिखा दे रहा हूँ। फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद देख सकते हो फ़ोन स्टोरेज देख देख सकते हो सिक्सटी फोर जी बी यहाँ पर यूज्ड है and forty four point five G B यहाँ पर खाली है, क्योंकि मेरा जो कि है यहाँ पर ज़्यादा स्टोरेज ऑक्यूपाई करके रखा है। एंड हम लोग को कहाँ से चेक करना है पहले ये जान लेते हैं। तो अगर आपको स्टोरेज चेक करना है कि इतना इतना स्टोरेज कहाँ पर आपका जो कि कैप्चर करके रखा हुआ है, तो आपको सिंपली से यहाँ फ़ोन स्टोरेज वाले पे चले जाना है। फ़ोन स्टोरेज में आप जैसे ही टैप करोगे तो सब फ़ोन का अलग अलग सेटिंग रहता है। तो मैं अपने oppo a5 2020 के डिवाइस के अंदर बता रहा हूँ। तो ये सेटिंग्स जो आप है बहुत सारे फ़ोन में कर सकते हो। तो ये फ़ोन स्टोरेज में जैसे ही मैंने क्लिक किया तो एंड यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है images one point sixty eight G B, video two point twenty five G B, audio three three one three M B. And यहाँ देख सकते हो बहुत सारा यहाँ पर जितना जितना आपका जो कि है एम बी जी बी जो कि कैप्चर किया हुआ है यहाँ पर पूरा मेंशन होते दिखेगा। एंड देख सकते हो यहाँ सिस्टम भी है twelve point one G B and other दो सौ छः एम बी। तो ये सब आपको टोटल यहाँ दिखेगा। बट यहाँ पर बात यह जाता है कि हम लोगों को स्टोरेज को खाली कैसे करना है। तो आपको मैं दो ट्रिक बताऊंगा। सबसे पहला ट्रिक मैं ये बता रहा हूँ कि अगर आप अपने फ़ोन को स्टोरेज को खाली करना चाहते हो जड़ से हमेशा के लिए, तो आपको सबसे ज़्यादा अगर आप आ, कौन सा एप्लीकेशन यूज़ करते हो वो पहले देखना होगा। जैसे कि मैं सबसे ज़्यादा यूट्यूब यूज़ करता हूँ, तो आपको यूट्यूब खोल लेना है एंड यूट्यूब खोलने के बाद आपको टैप कर लेना है एंड यहाँ पर ऐप इन्फॉर्मेशन करके एक सेटिंग आएगा, आपको सिंपली से इसे ओपन कर देना है एंड स्टोरेज पे चले जाना है। स्टोरेज पे जाने के बाद यहाँ पर आपको स्टोरेज में चले जाना है। स्टोरेज के स्टोरेज पे जाने के बाद यहाँ पर कैसेस देख सकते हो three point twenty four M B के यहाँ पर जो कि बन के रखी हुई, आपको क्लीन कैसेस करना है। ऐसे ऐसे करते करते आप जो जो अगर एप्लीकेशन आप ज़्यादा यूज़ कर रहे हो और ज़्यादा यूज़ भी नहीं कर रहे हो, सपोज़ आप गैलरी ज़्यादा यूज़ करते हो, ठीक है, तो आपको ऐप इन्फॉर्मेशन में चले जाना है। सेम प्रोसेस आपको स्टोरेज में चले जाना है। स्टोरेज में जाने के बाद आपको यहाँ पर देख सकते हो कैसेस यहाँ सेवन ट्वेंटी थ्री सेवेंटी एम बी के यहाँ पर आपको दिखेगा कैसेस, आपको क्लीन कैसेस कर देना है। ऐसे करके आपको सारे ऐप में आपको धीरे धीरे कर देना है। ऐसे करके आप जो कि है ये जो कि है आपका जो स्टोरेज है वो खाली हो जाएगा और ये तो खाली हो जाएगा बस वन टाइम के लिए, फिर उसके बाद फिर आ जाएगा। तो ये जो असली सेटिंग जो है, जो मेन सेटिंग आपको Play Store में आपको मिलेगा, जो कि अपडेट आया Play Store में, तो आपको Play Store सिंपली से ऑन कर देना है। अगर आपके पास फ़ोन है, कोई भी फ़ोन हो, उससे कोई मतलब नहीं है, बस ये सेटिंग्स को आप अप्लाई कर सकते हो। एंड आपको Play Store ओपन कर देना। सेट, सेकंड सेटिंग के बारे में बता रहा हूँ। उसके बाद आपको प्रोफाइल वाले में चले जाना है। प्रोफाइल वाले में जाने के बाद आपको मैनेज ऐप एंड डिवाइस में चले जाना है। जैसे ही आप चले जाते हो उसके बाद मैनेज में चले जाना है। मैनेज में चले जाते हो तो यहाँ पर इंस्टॉल्ड करके एक आपको यहाँ पर टाइप होते दिखेगा। तो आपको यहाँ पर इंस्टॉल यहाँ पर देख लेना है। और इंस्टॉल में ये ये चीज़ दिया गया है कि आप जितना भी अपने फ़ोन में एप्लीकेशन डाउनलोड करके रखे हो वो सब इंस्टॉल में आपको दिखेगा। बट यहाँ पर नॉन आपको सेलेक्ट करना है एंड सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे का ऑप्शन आ जाएगा install and not install. Not not installed में आप जैसे ही क्लिक करते हो, नॉट इंस्टॉल्ड में आप जैसे ही क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जितनी भी एप्लीकेशन आप लोगों ने नहीं इंस्टॉल कर रखा है वो सब भी यहाँ पर आपको जो है कैप्चर हो जाएगा। एंड आप लोगों ने पास्ट में या फिर आप लोगों ने अगर एप्लीकेशन डाउनलोड कर किया होगा तो वो आप अगर अनइंस्टॉल कर देते होंगे तो ये ऐप मैनेजमेंट में जो कि है Play Store में ये रहता है। यहाँ से अगर आप क्लैन नहीं, जब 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 तक नहीं क्लैन करोगे तब तक आपका फ़ोन का स्टोरेज है वो कम नहीं होगा। तो आपको यहाँ पर देख सकते हो मैं लास्ट में जो कि है मैंने एप्लीकेशन डाउनलोड करके अनइंस्टॉल करके डाउनलोड करके अनइंस्टॉल कर दिया है, तो वो सब देख सकते हो यहाँ पर शो होते दिखेगा, मतलब कि अभी ये डिलीट नहीं हुआ है। तो आपको क्या करना है, आपको एक एक बार टैप करता है, आपको टैप करना है और यहाँ पर देख सकते हो आइकन यहाँ दिखेगा, आपको यहाँ सिंपली से डिलीट कर देना है, रिमूव कर देना है। ऐसे करके आपने जितनी भी एप्लीकेशन डाउनलोड करके रखी होगी वो सबको आपको यहाँ एक एक करके यहाँ टिक मार्क का ऑप्शन देगा, यहाँ से आपको हटा लेना है। ऐसे करके अगर आप हटा लेते हो तो आपका जो स्टोरेज है वो कम होते जाएगा। एंड यहाँ पर काउंट देख सकते हो दो टू सेलेक्टेड आइटम्स 42 MB की बन रही है और यहाँ एक और आइटम मैं सेलेक्ट करता हूँ तो 111 MB की बनी है। तो ऐसे करके आप जो है अपने फ़ोन के स्टोरेज को जो कि है खाली कर सकते हो। ऐसे डिलीट कर देना है, रिमूव कर देना है। तो ऐसे करके जो आप अपने स्टोरेज के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। एंड यहाँ चेक कर सकते हो मेरा जो कि स्टोरेज ज़्यादा था तो अभी कम हो चुका है। तो ऐसे करके मैं धीरे धीरे सारा एप्लीक जो कि है स्टोरेज कम करूँगा। एंड चेक करो जैसे कि मेरा अठारह उन्नीस जी बी खाली था तो अभी बीस जी बी खाली हो गया है, क्योंकि मैंने जो कि है एप्लीकेशन जो कि जो कि इंस्टॉल करके रखा था और अनइंस्टॉल कर दिया था पास्ट में, तो वो सब मैंने रिमूव कर दिया। तो ऐसे करके जो आप है अपने फ़ोन के स्टोरेज को कम कर सकते हो। उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने भाई को सपोर्ट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और खास, कुछ और यूनिक वीडियो को लेकर। तब तक के लिए गुड बाय।